Hello everyone, welcome back to my channel. मैं Dr. Ranjana Gupta आज B.Sc थर्ड ईयर की सीरीज़ में स्टार्ट करूंगी टाइप्स ऑफ scales. तो जैसा कि मैंने आपको कहा था कि आज हम शुरू करेंगे टाइप्स ऑफ scales. Scales को हम scales को हम हिंदी में बोलते हैं शल्क, जो कि Fishes का एक करेक्टरिस्टिक फीचर है, लेकिन कुछ बर्ड्स में और मैमल्स के अंदर भी हमें जो है scales दिखाई देते हैं। तो मैंने यहाँ पर जैसे लिखा है they form exoskeletal covering in fishes. Fishes के अंदर ये पूरी एक्सोस्केलेटल मतलब बाह्य कंकालीय कवरिंग बना लेते हैं एक पूरी उसको, जो कि उसको प्रोटेक्शन देती है और डिफेंस में भी हेल्प करती है। अब बात करते हैं scales की जो टाइप्स की। तो scales जो है वो टू टाइप्स जो है उस, या scales को हम कैटेगराइज करें तो टू कैटेगरी के अंदर कैटेगराइज किया गया है, epidermal and dermal. Epidermal means जो ओरिजिन इन epidermal, मतलब जिनका जो ओरिजिन है, मीन्स जिनका जो निर्माण हुआ है या जो हम कहें जो फॉर्मेशन हुआ है वो एपिडर्मिस के पार्ट से हुआ है। तो यहाँ पर they are derivative of Malpighian layer of epidermis. Epidermis की जो मेल्पीजियन लेयर होती है उससे जो epidermal scales हैं वो डेवलप होते हैं। और ये जो इस टाइप के जो epidermal scales हैं वो केवल बर्ड्स और मैमल्स के अंदर हमें देखने को मिलते हैं। सेकेंड होते हैं dermal scales जो करेक्टरिस्टिक होते हैं Fishes का, और they are derivative of mesenchyme. Mesenchyme जो होता है वो जनरली एपिडर्मिस और एंडोडर्मिस इन दोनों के बीच में एक म्यूकसी सबस्टेंस होता है, उस म्यूकसी सबस्टेंस को हम जो है मीजेनकाइम कहते हैं। तो जो dermal scales हैं वो मीजेनकाइम से डेवलप होते हैं। अब इनके हम कर, क्योंकि हम यहाँ मेनली Fishes के जो scales हैं उनके बारे में स्टडी कर रहे हैं, तो हम उनकी जो स्पेसिफिसिटी देखें या खासियत देखें तो क्या है, स्मॉल, थिन, कॉर्निफाइड, कैलकेरियस और cartilaginous. मतलब जो ये scales हैं छोटे-छोटे होते हैं, बहुत थिन होते हैं और cornified spine like structure form करते हैं। और कैलकेरियस मीन्स जो स्ट्रक्चर है ये मतलब बोनी भी हो सकते हैं और कार्टिलेज। बोनी, बोनी हम इन्हें तब कहते हैं जब इनका जो स्ट्रक्चर है वो कैल्शियम कार्बोनेट से बना हो, तो हम उसे कैलकेरियस भी कहते हैं। और दूसरा कार्टिलेज। इस तरह से जो है हम इनको डिस्टिंग्विश कर सकते हैं। तो इसके बेस पे जो dermal scales हैं जो हैं वो फाइव टाइप्स के होते हैं। फर्स्ट है cosmoid, second placoid, third ganoid, fourth cycloid and fifth ctenoid. अब इन scales की बात करें तो हम यहाँ पर हम एक एक की डिटेल स्टडी करेंगे। तो जिसमें फर्स्ट है हमारा कॉस्मॉइड। मैंने उसका डायग्राम यहाँ नहीं बनाया है क्योंकि वो जो है मोस्टली जो हमारी extinctfishes हैं उनके अंदर दिखाई देता था। तो found in ostracoderms, placoderms and एक्सटिंक्ट सार्कोप्टेरिगी, इनके अंदर हमें ये विजिबल था। They consist of four layers, इसके अंदर फोर लेयर्स होती थी, that is ganoine, dentine, spongy bone and compact bone. तो जो कॉस्मॉइड स्केल है बहुत जो है थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड होता था, लेकिन जो जनरली या जो ये हमें देखने को मिलता था वो मोस्टली एक्सटिंक्ट ऑर्गेनिज्म है या extinctfishes हैं उनके अंदर देखने को मिलता था। न, बाकी जो आपके फोर जो हैं वो हमें जो लिविंग Fishes हैं उनके अंदर देखने को मिलते हैं। सेकेंड है placoid scale found in elasmobranch, जिसका आपने एग्जाम्पल सुना होगा, डॉग फिश कॉमनली जिसे बोलते हैं या हम जिसे स्कॉलिडॉन कहते हैं, यानी ये कॉमनली जो है हमें स्कॉलिडॉन के अंदर देखने को मिलता है। अब इसको देखें, it consist of, इसके टू पार्ट्स हैं, spine जो बैकवर्डली डायरेक्टेड रहता है, मतलब यदि हम उसका स्ट्रक्चरली देखें तो मैंने यहाँ पर ये बनाया है इस तरह पीछे की तरफ झुके हुए, जैसे ये चीज़ है तो ये पीछे की तरफ डायरेक्टेड रहती है। और rhomboid बेसल प्लेट, एक rhomboid बेसल प्लेट होती है। तो जो मैंने ये स्ट्रक्चर यहाँ फॉर्म किया है, तो ये नीचे वाला पार्ट है ये rhomboid बेसल प्लेट, और ये जो है जो spine लाइक स्ट्रक्चर है वो थ्री स्पाइन्स फॉर्म होते हैं जिसके, जिसमें two lateral and one median spine होता है। और ये जो spine है इनके अंदर एक pulpcavity होती है। ये pulpcavity जो है वो ओपन होती है इसकी जो rhomboid प्लेट होती है उसके ऊपर, या हम कहें उससे कनेक्टेड रहती है। तो ये दोनों स्ट्रक्चर हो गए इसके। अब एम्बेडेड इन डर्मिस, डर्मिस के अंदर ये धसे हुए रहते हैं। Spine consist of bony material, और इसका जो spine है वो बोनी मटेरियल से बने होते हैं, मीन्स कैल्शियम कार्बोनेट से बने होते हैं। A pulpcavity inside the spine which open through basal plate, जिसके बारे में मैंने आपको बताया, जो बेसल प्लेट या रोम्बॉइडल प्लेट है, ये जो रोम्बॉइडल बेसल प्लेट है और उसके अंदर जो है वो ओपनिंग जो spine की जो कैविटी है, pulpcavity है, वो ओपन होती है। लेकिन बात करें जो pulpcavity है उसके अंदर blood vessels, nerve endings, lymph channels, dentine forming and cells, जिन्हें हम ओडोंटोब्लास्ट कहते हैं, वो सभी चीज़ें उसके अंदर प्रेजेंट होती है। तो ऐसा ही नहीं है pulpcavity जो है इसके मतलब ये पूरी तरह से जो है बॉडी जो क्या पूरे नर्वस सिस्टम से भी कनेक्टेड रहती है। उसके बाद जो इसके spine होते हैं they are externally coated with shiny enamel, और उसको हम कहते हैं विट्रोडेंटाइन। तो जो इसकी जो ये स्पाइन्स हैं ये इनेमल से कवर्ड रहते हैं या कोटेड रहते हैं, जिसे हम विट्रोडेंटाइन कहते हैं। और यहाँ पर जो इसकी डेंटाइन फॉर्मिंग सेल्स है, मतलब जो ये spine वाला पार्ट ये बनाते हैं उसे हम dentine भी बोलते हैं, और वो बनता है इसके ओडोंटोब्लास्ट सेल से। इसके बाद इनका जो अरेंजमेंट की बात करें, arrange very close to each other, ये एक दूसरे के बहुत पास पास जो है अरेंज रहते हैं और Give an appearance of sand paper. Next है ganoid और rhomboid scales. यहाँ पर जो देखें rhomboid मीन्स जो डायमंड शेप होता है, तो ये rhomboid scales, ये rhomboid इसलिए क्या क्योंकि इनकी शेप जो है वो rhomboid लाइक है। तो करेक्टरिस्टिक ऑफ कॉन्ड्रोस्टियंस, होलोस्टियंस, जो कॉन्ड्रोस्टियंस और होलोस्टियंस हैं उनके अंदर ये मेनली पाए जाते हैं। थिक एंड यूजुअली rhomboid और डायमंड शेप, ये काफ़ी थिक होते हैं और इनका जो अरेंजमेंट देखें ऐसे अरेंज होते हैं जैसे कि टाइल्स लगी हों, तो just arrange side by side like tiles, whereas in some cases they may be overlap, लेकिन कुछ केसेस में ये ओवरलैप भी होते हैं। अब इनका और स्ट्रक्चरली हम देखें तो इसमें हमें एक फ्लेंज दिखाई देती है, जो फ्लेंज जो है वो अटैचमेंट में हेल्प करती है, जिससे जो इनकी पोजीशन है वो डिस्टर्ब नहीं होती। और उसके अलावा जो सेंटर में हमें जो यहाँ पर जो दिख रही हैं they, they are concentriclineofgrowth, जिससे जो हम Fishes की एज भी डिटेक्ट करने में हेल्प मिलती है। और सेंटर में ये न्यूक्लियस होता है। अरेंजमेंट हमें इस तरह का दिखाई देता है और कहीं कहीं ओवरलैपिंग। प्रोवाइडिंग ए बोनी आर्मर, ये बोनी, अ, scales होते हैं तो एक हथियार के रूप में, मतलब वो जो Fishes हैं वो अपने डिफेंस पर्पज से या हम कहें प्रोटेक्शन के लिए इन scales का यूज करती हैं। नेक्स्ट है cycloid scales, they are characteristic of lung fishes and some holosteans and lower teleosteans, जो है उनका करेक्टरिस्टिक्स है। Flexible and translucent plate like thicker in centre, ये जो कैसे होते हैं फ्लेक्सिबल होते हैं थोड़े से, और ट्रांसल्यूसेंट मीन्स अपारदर्शी, अपारदर्शी होने के साथ ही प्लेट लाइक होते हैं और सेंटर में ये काफ़ी थिक होते हैं। और इन सेंटर से ही जो हमें पूरी डेवलप होती हुई जो है लाइंस ऑफ ग्रोथ दिखती हैं, कंसेंट्रिक लाइंस ऑफ ग्रोथ, जिससे एज का डिटेक्शन करते हैं। जो पोस्टीरियर एंड है वो इसका फ्री एंड होता है और प्रॉक्सिमल एंड है वो बेसल एंड होता है, यहाँ से ये अटैच रहते हैं। इनका जो हम देखें तो वो इस तरह से ये हमें अरेंज्ड दिखाई देते हैं। इससे they consist of upper bony layer and lower fibrous layer of connective tissue. जो इसकी लोअर लेयर है वो फाइब्रस और कन-, होती है और कनेक्टिव टिश्यू से बनी होती है, लेकिन अपर जो लेयर है वो हमें कैसी दिखाई देती है, बोनी लेयर है। ये जो है हम देखें ट्राइडेंट टाइप के दिखाई देते हैं, मतलब थ्री spine लाइक स्ट्रक्चर यहाँ, जैसे कि हमने आप, अ, प्लेकॉइड स्केल में देखे थे, उसी तरह से यहाँ भी थ्री spine जो है फॉर्म होते हुए दिखाई देते हैं। ये भी डर्मिस के अंदर एम्बेडेड रहते हैं, धसे हुए रहते हैं और ओवरलैप टू ईच अदर, एक दूसरे से, अ, ओवरलैप होते हैं, मीन्स अतिव्यापित, मतलब एक ये है तो थोड़ा जो दूसरा होगा वो थोड़ा सा इसके ऊपर की ओर होगा, फिर तीसरा होगा वो इससे थोड़ा सा ऊपर होगा, तो इस तरह से they are overlap to each other. And last is ctenoid scales, they are characteristic of modern higher teleosteans. जो हायर टेलियोस्टियंस हैं और मॉडर्न Fishes हैं उनके अंदर देखने को मिलता है।
सिमिलर टू cycloid, काफ़ी कुछ मिलते जुलते होते हैं साइक्लोइड स्केल से, लेकिन यहाँ जो स्पाइनी स्ट्रक्चर है काफ़ी ज़्यादा दिखाई देता है। मीन्स उसमें स्पाइंस जो है वहाँ three spine like structure form हो रहे थे, यहाँ कई सारे दिखाई देते हैं। इसका एंटीरियर बेसल एंड होता है और ये पोस्टीरियर फ्री एंड होता है। यहाँ भी बीच में हमें ओपनिंग ऑफ कैनाल दिखाई देती है जो कि एक्सटर्नली ओपन होती है एक पोर के द्वारा। ये लाइंस ऑफ ग्रोथ होती हैं यहाँ पर, जिन्हें हम annualrings कहते हैं। उसके तो similar to cycloid scales, more firmly attach, लेकिन ये जो बॉडी है उससे बहुत दृढ़ रूप से जो है अटैच रहते हैं। एक्सपोज फ्री है, हाइंड पार्ट not overlap, यहाँ ओवरलैपिंग देखने को नहीं मिलती है। और ये न्यूमरस कॉम्ब लाइक स्पाइंस जो है फॉर्म करते हैं। सम Fishes जिन्हें हम फाउंडर्स कहते हैं, उनके अंदर हम देखें तो दोनों टाइप के जो है scales मिलते हैं, मीन्स ctenoid scales भी मिलते हैं और cycloid scales भी उनके अंदर हमें देखने को मिलते हैं। अरेंजमेंट देखें तो वो इस तरह से जो हमें अरेंज दिखाई देते हैं। तो ये थे different type of scales in fishes. अब हम इसके अंदर देखेंगे कुछ modifications भी हमें देखने को मिलते हैं। कुछ Fishes हैं जिनके अंदर scales होते ही नहीं हैं या फिर किसी scutes या spine की फॉर्म में होते हैं। scales जो हैं वो किस तरह से मॉडिफाई हो सकते हैं या कौन सी Fishes हैं जिनके अंदर scales नहीं होते हैं। एग्जाम्स के अंदर ये क्वेश्चंस पूछ लिए जाते हैं कि, अ, इस जो इनके modifications के नाम देके कि what is this, या कौन सी Fishes हैं जिनके अंदर scales नहीं होते। तो सबसे पहले हम बात करें torpedo एंड catfish. ये दोनों ही फिश ऐसी हैं जिनके अंदर torpedo, जिसे हम इलेक्ट्रिक रे भी कहते हैं, उनके अंदर जो है scales एब्सेंट होते हैं। इसके बाद ईल्स जो होती हैं उनके अंदर जो scales हैं वो उनकी जो डर्मिस लेयर है उसमें बहुत ज़्यादा अंदर की तरफ धंसे हुए रहते हैं, डीपली एम्बेडेड। उसके बाद ग्लोब फिश जिसे हम टेट्राडॉन कहते हैं, पॉर्क्यूपाइन जिसे हम डायोडॉन कहते हैं, इनके अंदर एक पूरी स्पाइनी प्रोटेक्टिव कवरिंग बना लेते हैं, जिसकी वजह से जल्दी से कोई भी ऑर्गन जो इनको फूड की फॉर्म में रिसीव करता है या यूज़ करता है वो इनको कैप्चर नहीं कर पाता, पकड़ नहीं पाता, होल्ड नहीं कर पाता। जो स्पाइंस हैं बहुत ज़्यादा हेल्प करते हैं इनको प्रोटेक्शन में। उसके बाद ट्रंक Fishes जो हैं जिन्हें हम ऑस्ट्रेशियन कहते हैं, एक पूरा कंप्लीट बोनी बॉक्स फॉर्म कर लेती हैं। स्टर्जन या acipencer की बात करें तो वहाँ पर जो scales हैं वो मॉडिफाई होके scutes बना देते हैं या bonyplates की फॉर्म में एक प्लेट लाइक स्ट्रक्चर फॉर्म कर देते हैं। Shark and sawfishes, shark and sawfishes, sawfishes को हम प्रिस्टिस भी कहते हैं। इनके अंदर जो scales हैं placoid scales, वो जो मॉडिफाई हो जाते हैं टीथ के अंदर, तो मीन्स इनके अंदर जो टीथ हैं they are modification of placoid scales.
स्टिंग रे की बात करें तो स्टिंग रे, स्टिंग मीन्स दंश जैसे, यहाँ दंश समान संरचना है, तो यहाँ पर जो स्टिंग का डेवलपमेंट है वो भी मॉडिफिकेशन ऑफ प्लेकॉइड स्केल है, मतलब प्लेकॉइड स्केल जो है वो रूपांतरित होकर स्टिंग बनाता है। एंड लास्ट है वास्किंग shark, जिसे हम सिरोटोहिनस कहते हैं, उसके अंदर जो प्लेकॉइड scales हैं वो गिल रैकर्स की फॉर्म में अरेंज हो जाते हैं, मीन्स एक रैक की तरह बना, मतलब एक के ऊपर एक, एक के ऊपर एक इस तरह से अरेंज दिखाई देते हैं। तो ये तो थे इनके modifications की बात। अब हम बात करते हैं कुछ यूजेज ऑफ scales. तो यूजेज ऑफ scales की बात करें तो सबसे पहला प्रोटेक्शन आ जाता है इसके अंदर। ये इनको प्रोटेक्ट करते हैं, इनके ऊपर एक बॉडी कव-, की कवरिंग बन जाती है, जिससे जल्दी से जो ऑर्गेनिज्म है वो इनको फूड की फॉर्म में डायरेक्टली कैप्चर नहीं करता या रिसीव नहीं कर पाता या स्वेलो नहीं कर पाता। Second, help to determine the age in some fishes. कुछ Fishes के अंदर जो है इनकी एज को डिटरमाइन करने में हमें हेल्प मिलती है। जैसा कि जब scales का मैंने स्ट्रक्चर बताया तो उसमें आपने देखा होगा वहाँ लाइंस ऑफ ग्रोथ बताई थी जो कि एनुअली डेवलप होती हैं, तो उनकी काउंटिंग करके हम बता सकते हैं कि इस फेस की, इस पर्टिकुलर फिश की जो एज क्या होगी। Help in identification, different type of scales को देख के हमको आइडेंटिफिकेशन में भी हमें हेल्प मिलती है। और इसके अलावा play important role in classification of fishes. जो Fishes का क्लासिफिकेशन किया गया है, मीन्स वर्गीकरण किया गया है, तो उसमें भी जो टाइप्स ऑफ scales हैं उनके बेस पे भी उनको जो है सेग्रीगेट कर दिया गया है, अलग-अलग कर दिया गया है। तो ये थे आपके कुछ scales की डिटेल्स जिसमें मैंने आपको टाइप्स ऑफ scales, उसके मॉडिफिकेशन और उसके यूजेस के बारे में बताया। I think आपको समझ में आ गया होगा। फिर भी आपका कोई डाउट है तो प्लीज़ कमेंट सेक्शन में आप अपना डाउट ड्रॉप कर सकते हैं। I think आपको मेरा वीडियो पसंद आया होगा। यदि मेरे वीडियोज़ आपको पसंद आ रहे हो तो प्लीज़ उनको लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करना ना भूलें। Thank you so much.